Hi friends, welcome to our YouTube channel. Friends, आज मैं आप लोगों के लिए नई शिक्षा नीति जो आई है 2020, 21 और 22, ठीक है, तो इसके बारे में मैं आपको बताऊंगी। तो वीडियो को स्टार्टिंग से पूरा एंड तक देखिएगा, क्योंकि इसमें मैं आप लोगों के लिए सब कुछ समझाने वाली हूँ, एडमिशन से लेकर कॉलेज तक, ठीक है। तो पूरा किस तरह से क्या होने वाला है अब नई शिक्षा नीति में, ठीक है। तो गाइस, वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसी ही वीडियोस लाऊंगी आप सभी के लिए जो आपके Board exam से रिलेटेड हों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, पीडीएफ सब कुछ इस चैनल पर मैं आप सभी को प्रोवाइड करती रहती हूँ, ठीक है। तो सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं गाइस। देखिए, नई शिक्षा नीति पहले क्या हुआ करता था, टेंथ और ट्वेल्थ बोर्ड होती थी क्लासेस, लेकिन अब क्या होने लगा है, five plus three plus three plus four. आखिर ये है क्या, तो इसको मैं आप लोगों के लिए बताने वाली हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले जो फाइव है फर्स्ट नंबर, इसको हम देखेंगे इसमें क्या है। इसमें जो होगा उसमें तीन चार पाँच छः सात, तीन से सात साल के बच्चे, इन सभी का एडमिशन होगा सबसे पहले। तो पहले जो nursery L K G U K G three years होते हैं, उन उसमें आप लोगों के लिए कोई भी पढ़ाई नहीं करनी होगी। तो इसमें क्या होने लगा है, अब सिर्फ आप लोगों के लिए स्कूल जाना होगा, सभी बच्चों के साथ अच्छे से घुल मिलना होगा, ठीक है। और प्ले स्कूल है, वहाँ पर सिर्फ कोई भी पढ़ाई नहीं होगी, कोई भी प्रेशर नहीं होगा, सिर्फ बच्चों के लिए खेलना होगा प्ले स्कूल, ठीक है, तीन साल के लिए। तीन, अब दो और हैं इसमें, तो टू इयर्स देखिए, और दो साल में और क्या होगा, और क्लास फर्स्ट और क्लास सेकंड, इसमें कितने साल के बच्चे रहेंगे, सिक्स ईयर के और सेवन ईयर के, ठीक है। तो इसमें आप लोगों के कोई भी पेपर नहीं होंगे, कुछ नहीं होगा, सिर्फ स्कूल जाना होगा, घर की तरह खेलना होगा, ठीक है। उसके बाद में फर्स्ट ये आपको समझ में आ गया होगा आई थिंक, इसमें तीन से सात साल तक के बच्चे होंगे, ठीक है। उस उसके बाद में थ्री जो है, यानी कि तीन साल और, तो इसके बाद देख लेंगे क्लास थर्ड, क्लास फोर्थ और क्लास फिफ्थ, इसका मतलब ये है, ठीक है। तो थ्री इयर्स का कोर्स होगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, क्षेत्रीय या मातृभाषा, या फिर इसमें ऐसा हो सकता है गाइस कि आपको इसमें कोई भी एक भाषा चूज़ करनी होगी, लैंग्वेज। आप अपनी मातृभाषा में पढ़ाई कर सकते हैं, हिंदी भाषा में पढ़ाई कर सकते हैं, महाराष्ट्र के हैं, कोई भी भाषा आप यूज़ कर सकते हैं। और इसमें इंग्लिश लैंग्वेज कंपलसरी है, आप इंग्लिश लैंग्वेज यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें कितने बच्चों का को लिया जाएगा, इसमें आठ से दस साल के बच्चे, ठीक है। ये नई शिक्षा नीति जो थ्री है ये, तो इसमें कौन कौन सी क्लास पढ़नी होंगी, क्लास थर्ड, क्लास फोर्थ और क्लास फिफ्थ, ठीक है। उसके बाद में हम नेक्स्ट थ्री देखेंगे, ये वाला थ्री, इसमें है जो क्लास सिक्स्थ वाले स्टूडेंट है, क्लास सेवेंथ और क्लास एट्थ, यानी कि कक्षा छः से आठवीं तक के स्टूडेंट्स, ये तीन साल का कोर्स होगा, ये जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है।
सिक्स, सेवेंथ, एट्थ, इसमें कितने साल के बच्चे होंगे? ग्यारह, बारह और तेरह, इतने ईयर्स के इसमें बच्चे होंगे। तो इसमें आप लोगों के लिए क्या क्या नया होगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। इसमें देखिए कंप्यूटर तो आपका कंपलसरी कर दिया है कि जो भी तेरह साल तक के बच्चे हैं इन लोगों को कंप्यूटर सीखना अनिवार्य हो गया है। और या फिर कोई भी वोकेशनल कोर्स कोर्स से ये मतलब है कि आप कुछ भी सीख सकते हैं, जो भी आपका मन करता है। यदि आपको कुकिंग करना अच्छा लगता है, सिंगिंग, जो भी आपको अच्छा लगता है वो सब आप इसमें कर सकते हैं। क्लास सिक्स्थ, क्लास सेवेंथ और क्लास एट्थ के बच्चों के लिए, ठीक है। या फिर या फिर इसमें कोई भी भाषा होनी चाहिए, भारतीय भाषा, तो ये वाली शिक्षा नीति का मतलब ये है, ठीक है। उसके बाद में अगले फोर, जो ये फाइव थ्री थ्री फोर हैं, इनका मतलब है ईयर्स। जैसे कि एक से तीन से तीन से स्टार्ट होंगे तो सात आठ साल तक के बच्चे हो जाएंगे इसमें, ठीक है। ये ईयर्स दिए हुए हैं, मतलब साल, ठीक है। उसके बाद में देखेंगे इस फोर का क्या मतलब है। इसका मतलब ये है कि जो क्लास नाइन्थ के बच्चे हैं और क्लास टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ, ये सभी बच्चे एग्ज़ाम, इन लोगों के एग्ज़ाम कैसे होंगे, प्रत्येक छः महीने में एग्ज़ाम्स होंगे, ठीक है। मतलब पहले ऐसा होता था टेंथ प्लस ट्वेल्थ बोर्ड हुआ करती थी, तो सभी के एग्ज़ाम्स एक साल में होते थे, तो जिससे बच्चे अच्छे से पढ़ाई नहीं कर पाते थे। इसलिए नई शिक्षा नीति में ये होने लगा है कि अब छः महीने में सभी के एग्ज़ाम्स होंगे और जो दो बार एग्ज़ाम होंगे, जैसे सेमेस्टर वाइज एग्ज़ाम्स होते हैं, वैसे ही ऐसा होगा कि एक पेपर आपके नवंबर में होंगे और मार्च में होंगे फिर आपके सेकंड पेपर्स, ठीक है। तो दोनों का जो Result बन के आएगा वो होगा, ठीक है। और इसमें आप लोगों के लिए नाइन्थ से ट्वेल्थ तक के बच्चे कोई भी फॉरेन लैंग्वेज सीख सकते हैं, कोई भी इंग्लिश या फिर जो भी आपको लैंग्वेज अच्छी लगती है आप इसमें बिल्कुल चूज़ कर सकते हैं लैंग्वेज। और इसमें कुछ मार्क्स ऐसे भी दिए जाएंगे कि आप अपने फ्रेंड्स के साथ कैसा बिहेव करते हैं, टीचर्स के साथ कैसा बिहेव करते हैं, कितनी एक्टिविटीज़ करते हैं, डांसिंग, सिंगिंग, मतलब किसमें आपको इंटरेस्ट है, और सभी में पार्टिसिपेट करना कंपलसरी है और अच्छा बिहेव करना है फ्रेंड्स लोग के साथ, सबके साथ में। तो इसके आप लोगों के लिए फाइव मार्क्स मिलने वाले हैं, ठीक है। और इसमें कितने बच्चे होंगे, मतलब कितने साल के बच्चे होंगे फोर वाले, इसमें इसमें चौदह से लेकर अठारह साल तक के बच्चे होंगे, ठीक है। जितनी एटीन ईयर्स में सभी की ट्वेल्थ हो जाती है लगभग, ठीक है। अब देखिए हम कॉलेज का यहाँ पर देख लेते हैं, कॉलेज का क्या है इसमें। सबसे पहले तो देखिए आप कॉलेज जो है पहले तीन साल का हुआ करता था कोर्स, और बीटेक वगैरह ये फोर इयर्स का होता है, ठीक है। तो अब ऐसा होने लगा है कि कॉलेज चार साल की पढ़ाई करनी होगी आपको। और अभी अपने इंडिया में कोई फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ भी आने वाली हैं, टॉप टेन टॉप फिफ्टीन, ठीक है, फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ आने वाली हैं, तो आप शिफ्ट हो जाएंगी तो आप यूनिवर्सिटीज़ में भी पढ़ सकते हैं। तो कॉलेज का क्या है, देखिए फ़र्स्ट ईयर जब आपकी कंप्लीट हो जाएगी तो आपको ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट मिलेगा कि हमने फ़र्स्ट ईयर कंप्लीट कर ली है, ठीक है। और इसमें यदि ऐसा हो कि फ़र्स्ट ईयर, जैसे आपने फ़र्स्ट ईयर तक पढ़ाई की, उसके बाद एक साल हो गया, किसी भी तरह से आपने पढ़ाई जैसे छोड़ दी, ठीक है, यदि पढ़ाई छोड़ दी तो उसके बाद में आपको यदि एडमिशन लेना है तो फिर आप सेकेंड ईयर से एडमिशन लेंगे, क्योंकि आपके पास फ़र्स्ट ईयर का सर्टिफिकेट होगा। पहले ऐसा नहीं होता था, पहले ऐसा होता था कि यदि फ़र्स्ट ईयर तक पढ़ाई की है उसके आगे नहीं की तो फिर से कॉलेज में फ़र्स्ट ईयर से एडमिशन होता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है, अब सेकेंड ईयर, ठीक है, फिर सेकेंड ईयर जो होगी उसमें आप लोगों को ग्रेजुएशन का एक डिप्लोमा मिलेगा। थर्ड ईयर है, इसमें आप लोगों के लिए डिग्री मिलेगी। डिग्री मतलब थर्ड ईयर तक का कोर्स करना ज़रूरी है। यदि आप थर्ड ईयर तक करते हैं तो आप यूपीएससी, एमपीपीएससी कोई भी एग्जामिनेशंस दे सकते हैं। ये ग्रेजुएशन की डिग्री हो जाएगी। और यदि आप पूरा चार साल तक का कोर्स करते हैं तो आपको रिसर्च ग्रेजुएट माना जाएगा, ठीक है। इसमें आप लोगों को पीएचडी करनी होगी, तो पीएचडी के लिए सिर्फ आपको एक साल का यूज़, मतलब एक साल बस लगेगी, ठीक है। तो फ्रेंड्स आई होप आपको वीडियो समझ में आया होगा। यदि वीडियो को समझने में कोई भी दिक्कत हुई है या फिर प्रॉब्लम हुई है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और गाइस अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि मैं आईएमपी क्वेश्चंस और पीडीएफ लाती रहती हूँ इस वीडियो में। सो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much, bye guys.